हाय गाइस, सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि हम सब जानते हैं, ICAI has already given the announcement few days ago regarding the applicability of new syllabus और icai ने यह भी क्लियर कर दिया है कि न्यू सिलेबस के अंतर्गत जो पहला एग्जाम है भाई वो मई 2024 में लिया जाएगा। अब मैं CA Rahul Garg CA intermediate new syllabus के अकॉर्डिंगली आपके तीन सब्जेक्ट्स जो है टैकल करने वाला हूं। एक है accounts, दूसरा है cost और तीसरा है एफएमएसएम का सब्जेक्ट, राइट। नाम इनके एग्जैक्ट जो भी होंगे न्यू सिलेबस में मायने नहीं रखता। हम सब जानते हैं कि हम मेन नाम जो इनके हैं वो हमेशा यही रहने वाले हैं, accounts, cost और एफएमएसएम। तो ये तीन सब्जेक्ट मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। बच्चे कह रहे हैं सर बता दो क्लासेस कब से आपकी अवेलेबल होंगी, तो उसी के बारे में मार्गदर्शन करने के लिए और कुछ और इंपॉर्टेंट बातें करने के लिए ये वाला वीडियो मैं बेटा बना रहा हूं। पूरा वीडियो अंत तक देख लीजिएगा। जहां तक बात आती है क्लासेस की, तो जैसा हम सब जानते हैं कि भाई न्यू सिलेबस है, एग्जिस्टिंग सिलेबस नहीं है, एग्जिस्टिंग सिलेबस में अमेंडमेंट नहीं है, प्योरली एक नया सिलेबस आ रहा है। और आप मेरा स्टाइल जानते हैं कि मैं जो भी बच्चे को चीज देता हूं बिल्कुल सटीक rahul garg स्टाइल में देता हूं। सो, जितने भी मैं सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूं तीनों ही सब्जेक्ट की क्लासेस 100% प्योरली फ्रेश रिकॉर्डिंग ही मैं करने वाला हूं और वही फ्रेशली recorded classes आपको मिलेंगी, राइट। अगर आ, मैं ये कहूं इस चीज का कोई स्कोप नहीं है कि भाई किसी तरह से मिक्स करके या ब्लेंडेड करके जो है आपको क्लासेस दे दी जाए कि मैं मान लीजिए मैं कह दूं कि भाई 50% पुराना 50% नया दे देता हूं, या 60% पुराना 40% नया, 70% कुछ नया करा दे 30% पुराना दे दो ना, ऐसा नहीं हो सकता। रीजन क्या है? सबसे पहली बात तो एग्जिस्टिंग सिलेबस की बजाय आ रहा है नया सिलेबस, काफी सारे मैक्रो लेवल चेंजेस तो रहते हैं, मतलब कुछ चैप्टर ऐड होंगे नए, कुछ चैप्टर पुराने वाले डिलीट हो जाएंगे, तो मैक्रो लेवल चेंजेस हो गए। वहीं there are certain micro level changes also, मतलब देखने में ऐसा लगेगा यार ये वाला चैप्टर तो पहले भी था, ये वाला चैप्टर अब भी है, लेकिन उस चैप्टर के अंतर्गत कितने सारे टॉपिक्स होंगे जो नए आ जाएंगे, कुछ ऐसे टॉपिक्स होंगे पुराने जो डिलीट हो जाएंगे, कुछ ऐसे टॉपिक जो पहले भी थे अब भी हैं, लेकिन अंदर ही अंदर उनमें काफी सारे अमेंडमेंट चेंजेस एक्सेट्रा कर दिए जाएंगे उनके स्कोप को लेकर, राइट। तो अगर मैं ये कहूं कि भाई मैं आपको पुराने वाली ही रिकॉर्डिंग दे दो, अभी भी फ्रेश रिकॉर्डिंग हुई थी, तो शायद मैं जस्टिफाई नहीं करूंगा। तो मेरी जो क्लासेस होंगी वो 100% फ्रेश रिकॉर्डेड होकर ही जो है आपको मिलेंगी, फ्रेश रिकॉर्डिंग मिलने वाली है। अब बच्चे कह रहे हैं कि सर बता दीजिए कि हम आपकी क्लासेस को बुक किस तरह से कर सकते हैं, तो आप हमारे साथ जो है बने रहेंगे, आपको अपडेट जो है हमारे Telegram और यूट्यूब चैनल एक्सेट्रा के माध्यम से मिलता रहेगा। खासकर Telegram चैनल पर आप जो है जुड़ जाएंगे हमारे साथ। तो हम कुछ दिनों में अपनी वेबसाइट पर जो है प्री बुकिंग स्टार्ट कर देंगे, राइट, आने वाले कुछ दिनों में। और जैसे ही प्री बुकिंग का टैब वहां पर आएगा हमारी वेबसाइट पर, तो आपको इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी कि किस डेट से आपको जो है Lectures मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, कितनी बुक्स होंगी और बुक्स किस प्रकार से आपको मिलेंगी। ऑब्वियस सी बात है, इंस्टीट्यूट ने कहा कि भाई एमसीक्यू आ रहे हैं, अब हर हर सब्जेक्ट के अंदर तो एक एमसीक्यू का नई बुक का एडिशन तो होगा ही होगा, और बाकी जो rahul garg का स्टाइल है पढ़ाने का, जो RSA का एक स्टाइल रहा है स्टार्टिंग से, जिसके कारण बच्चे ताबड़तोड़ रिजल्ट लेकर आते हैं, अच्छे से अच्छे ऑल इंडिया रैंक्स और एग्जाम्पशंस लेकर आते हैं, तो तरीका हमारा वही रहेगा, मतलब क्लास पजल होम पजल वही रहने वाली है, राइट। डेली का जो होमवर्क मिलता है आपको वही रहने वाला है, होमवर्क आपको करना है, मैं चेक करूंगा। उसके अलावा जिस तरह से आप हमें क्वेरीज भेजते हो, आज तक जो भी मोड आपने अपनाया है, हमारा स्टार्टिंग से एक ही रहा है कि बच्चा अपनी क्वेरी को जो भी डाउट है व्हाट्सएप पर भेजते हैं और उसी माध्यम से हम उसको फ्यूचर में भी सॉल्व करते रहेंगे, जैसे कि अब तक करते आए हैं, राइट। सो आ, हमारे साथ बने रहिएगा और हमारी क्लासेस न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंगली बहुत जल्द जो है आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी। That's all guys, bye bye and let's be positive for the upcoming examination.